वैसे तो कस्टर्ड पाउडर हम बाहर से हमेशा लेकर ही आते हैं, लेकिन इस माहौल में लॉकडाउन के समय पे मिलना थोड़ा मुश्किल है। तो आज हम कस्टर्ड पाउडर को बिल्कुल आसानी से बिना मिक्सर के, केवल अपने हाथों की सहायता से और बहुत ही कम सामग्री के साथ बिल्कुल आसानी से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाएं। कस्टर्ड पाउडर बनाने के लिए हमें सबसे पहले सामग्री देख लेनी है फ्रेंड्स, क्या क्या लगेगा इसके अंदर। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे एक कांच के बाउल का माप किया है। आप कोई भी कटोरी या बाउल लें वो सेम माप से इसका पूरा मेजरमेंट कर ले। तो यहाँ पे मैं आपको सामग्री बता देती हूँ। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे एक कटोरी भरकर ले लिया है कॉर्न स्टार्च। साथ में हमने इसी कटोरी से और आधी मात्रा में यहाँ पे लिया है मीठा। मीठे में आप बूरा ले लें या फिर आप शक्कर को पीस कर भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसी के साथ हमने आधा कटोरी यहाँ पे लिया है मिल्क पाउडर। इससे इसका टेस्ट एकदम बिल्कुल जैसे आप बाजार से लेकर आते हैं ना वैसा ही बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पे लिया है येलो फूड कलर। और अगर फ्रेंड्स आपको कलर नहीं डालना है तो आप ना डालें, इसको प्लेन भी बना सकते हो, तो ये वाइट बनकर तैयार हो जाएगा। और अगर आपको कलर के लिए डालना है तो आप कौन से भी कलर का इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने यहाँ पे लिक्विड और जो सूखा कलर आता है मिठाइयों में डालने वाला, वो दोनों में से कौन से का भी एक का इस्तेमाल कर लें। थोड़ा सा हमें लगेगा vanilla essence. आप यहाँ पे अपनी पसंद का कोई भी एसेंस इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके अंदर इलायची का पाउडर भी मिक्स कर सकते हो। और कलर की मात्रा मैं आपको साथ साथ बताती रहूँगी आपको कितनी ऐड करनी है। तो अब इसको बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा बोल ले लिया है। मिक्सिंग बोल जो है आप थोड़ा सा बड़ा ले लें ताकि मिलाने में आपको आसानी रहे, या फिर आप थाली या परात वगैरह का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसकी सामग्री को हम साथ साथ छान कर भी ले लेते हैं। तो ये हमने छलनी रख ली है फ्रेंड्स, और सबसे पहले हम इसके अंदर डाल रहे हैं कॉर्न स्टार्च। इसी के साथ यहाँ पे हम मीठा भी ऐड कर लेंगे। और सामग्री को हम इसलिए छान रहे हैं फ्रेंड्स क्योंकि शक्कर को हमने घर में पीस कर लिया है तो इसके अंदर दाने बच जाते हैं। और मिल्क पाउडर भी हमने इसमें डाल लिया है। तो ये देखिए इसके अंदर कुछ शक्कर बच गई है, इसको हम हटा देंगे और बाकी की सामग्री भी इसके अंदर हम ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम डालेंगे इसके अंदर vanilla essence. तो यहाँ पे vanilla essence की हम कुछ बूंदें डालेंगे फ्रेंड्स, इससे इसका फ्लेवर आ जाएगा। और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे कलर। तो मैंने यहाँ पे येलो जो लिक्विड फूड कलर था उसका इस्तेमाल किया है। आठ से दस बूंद इसके अंदर डाल लेंगे और अब इसको हमें अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पे पहले मैं इसको एक बार चम्मच से मिला रही हूँ ताकि कलर हाथों पे ना लगे। उसके बाद में हम इसको हाथ से ही बनाकर तैयार करेंगे। तो चम्मच को अब हटा देते हैं और जो हमने ये सारी चीज़ें मिलाई है ना, इसको हमें उसी तरीके से मिलाना है फ्रेंड्स जैसे हम किसी भी चीज़ में मोयन मिक्स करते हैं हाथ से मसल कर, उसी तरीके से हमें मसल कर तैयार कर लेना है।
तो ऐसे एक हाथ से मिलाने में इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, तो आप दोनों हाथ का इस्तेमाल करें और इस तरीके से इसको आप मसलें हथेलियों और जो हमारी ये इसकी उंगली वाला पार्ट है इसी हिस्से से आप इसको मसल लें तो बहुत जल्दी आपका मिक्स हो जाएगा। और यहाँ पे इसका एक और आसान तरीका है, अगर आपको ज़्यादा देर तक मेहनत नहीं करनी है फ्रेंड्स तो आप पूरी सामग्री को और मिक्सर जार में डालकर और केवल एक मिनट के लिए घुमा लें तो ये बिल्कुल आसानी से और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं हमने इसको बिल्कुल आसानी से और हाथ से मिक्स कर लिया। हाथ से अगर आप मिक्स करेंगे तो आपको चार पाँच मिनट का टाइम लग जाता है और मिक्सर में तो ये एक से डेढ़ मिनट में ही बनकर तैयार हो जाएगा। तो अब इसको मिलाने के बाद में और हम छान कर लेंगे ताकि इसके अंदर कोई भी गुठली वगैरह बचे हों तो उसको भी हम एकदम एक सार कर लें। तो इस तरीके से हम इसको छान लेते हैं। मैंने इसको बिना मिक्सर के और हाथ से इसीलिए बनाया है ताकि सभी इसको घरों में आसानी से बना सके। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके अंदर कुछ थोड़ी बहुत गुठलियाँ बची हैं फ्रेंड्स, तो इनको भी हमें हाथ से इस तरीके से और करके पूरा इसको छलनी में से निकाल लेना है ताकि इसका कलर जो है अच्छे से आ जाए। अब इसको छानने के बाद में और जो ये आप देख रहे हैं ना ऊपर इसका कलर अलग से दिखाई दे रहा है, इसको हम बीस तीस सेकंड के लिए और हाथ से इस तरीके से एक बार और मिला लेंगे। और ध्यान रहे अगर आप मिक्सर में बना रहे हैं तो भी और हाथ से बना रहे हैं तो भी इसको छान ज़रूर लें आप। अब इसको मैं एक बार दोबारा छान कर आपको दिखाऊंगी फ्रेंड्स, उससे एक तो इसका कलर अच्छे से मिक्स हो जाएगा और दूसरा इसके अंदर ज़रा बहुत सी गुठलियाँ और बची होंगी तो वो भी एक साथ हो जाएंगी। वापस से इसको हम छानेंगे। जब आप इसको दोबारा देखेंगे ना छान कर तो इसमें आपको बिल्कुल ही कम गुठलियाँ दिखाई देंगी, तो उनको आप इस तरीके से और थोड़ा सा पाउडर छलनी में बचे तो इस तरीके से मसल दें तो ये पूरा एक सार हो जाएगा। अब इसको हल्का सा हम और मिक्स कर लेंगे इसी तरीके से। तो फ्रेंड्स घर में जो है ना कस्टर्ड पाउडर बनाना बहुत ही आसान होता है और जब हम बाहर से लेकर आते हैं तो इतना कस्टर्ड पाउडर लाने में हमें बहुत ही ज़्यादा महंगा पड़ता है और घर में आप इसको बिल्कुल आसानी से और बिल्कुल कम सामग्री के साथ सस्ते दाम में और ढेर सारा तैयार कर सकते हो। और इसका जो कलर है वो भी एकदम बाजार वाले कस्टर्ड पाउडर के जैसा ही आया है। तो अब इसको स्टोर करने के लिए कोई भी ढक्कन वाला जार ले लें और उसके अंदर भरकर इसको ढक्कन लगा कर रखें और आप इसको जब आपको बनाना है निकाल कर इस्तेमाल कर सकते हो। लंबे समय तक टिकता है, इसको फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा इसे। और यहाँ पे हमारा कस्टर्ड पाउडर बनकर हो गया है तैयार। आप इसको ज़रूर बनाना। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।